नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप सबके लिए एक बहुत ही यूजफुल वीडियो लेके आई हूँ। इस वीडियो में मैं आप सबको बताऊंगी कि कैसे आप ये डबल बेड का heavyblanket भी मशीन में आसानी से ड्राई क्लीन कर सकते हैं। जब भी आप मार्केट में जाते हैं इस तरह के ब्लैंकेट को ड्राई क्लीन करवाने तो आराम से आपके तीन सौ चार सौ रुपये लग जाते हैं। घर पे आप दस पंद्रह रुपये के सर्फ में ही इसको बहुत ही आसानी से साफ़ कर सकते हैं। तो आइए फिर देरी ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। ये हमारी फुली ऑटोमेटिक एलजी की 8KG की मशीन है और इसमें ये डबल बेड का heavyblanket भी बहुत आसानी से ड्राई क्लीन हो जाता है। सबसे पहले हम सर्फ डालेंगे। ये हमने दो चम्मच सर्फ लिए हैं। आपके पास जो भी सर्फ है, सर्फ एक्सेल, टाइड, एरियल, आप कोई सा भी सर्फ डाल सकते हैं। अब आधा ये ढक्कन भर के हम डालेंगे ईजी। अगर आपके पास बोतल नहीं है तो आप मार्केट से दस रुपये का इसका पैकेट आता है, वो भी ला के डाल सकते हैं। इसमें ये तीन बॉक्स बने हुए हैं। पहले बॉक्स में तो सर्फ जाएगा, दूसरे में लिक्विड जाएगा, तीसरा जो बॉक्स है उसमें ड्रम क्लीन करने वाला पाउडर जाता है। और जब कभी मैं क्लीन करूँगी तो आपको ज़रूर दिखाऊँगी। सर्फ हमने डाल दिया, बॉक्स को दोबारा से बंद कर दिया। अब इसमें डालेंगे हम अपना ये कंबल। इस तरह से थोड़ा-थोड़ा करके हमें इसे डालना है, बिल्कुल तरीके से, इस तरह से, और इसको बिल्कुल अंदर कर देना है। अब हम इसका ये डोर बंद कर देंगे। मशीन का डोर बंद करने के बाद हमने इसका तार लाइट में लगा दिया है। सबसे पहले अब हम इसका पावर बटन ऑन करेंगे, जिससे कि मशीन में पावर का कनेक्शन आ जाए। ये पावर का बटन है। ये जो नीचे वाला बटन है ये स्टार्ट का बटन है। इसको हमें अभी ऑन नहीं करना है, पहले हम इसकी सेटिंग करेंगे। ये देखिए, इधर सभी कपड़ों को धोने के अलग-अलग लिखा हुआ है सारा, कहाँ पे कॉटन के लिए, वूल के लिए, इको कॉटन, साटिन, सिल्क, सभी कपड़ों के इस पे अलग-अलग ऑप्शन दिए हुए हैं। क्योंकि हम ये ब्लैंकेट धो रहे हैं और ब्लैंकेट मोस्टली वूल के ही होते हैं, तो हम इसे वूल पे सिलेक्ट करेंगे। अभी वूल पे ये नहीं गया है। हर कपड़े के लिए अपना अपना अलग-अलग टाइम लेता है। ये बेडिंग पे है, बेडिंग पे देखिए दो घंटे दिखा रहा है। अब हमने इसको वूल पे कर दिया है, ये देखिए, और वूल पे जाते ही ये 53 मिनट्स दिखाने लग गया है। अब इसको हम स्टार्ट कर देंगे। इसका पाइप हम अपनी जो टैप है उसमें लगाएंगे और टैप को चालू कर देंगे। बस हमारा काम इतना ही है। अब जो भी काम करेगी हमारी मशीन करेगी। अब हमें इसे बिल्कुल भी बीच में छेड़ना नहीं है। ये अपने आप जब ब्लैंकेट हमारा धुल के तैयार हो जाएगा तो इसमें से एक बीप की आपको आवाज़ आएगी।
अभी आप देखना धीरे धीरे मशीन में झाग बनने शुरू होंगे। बहुत से लोगों की कंप्लेंट होती है कि हमारी ऑटोमेटिक मशीन जो है बहुत सारा सर्फ खाती हैं, बहुत सारी बिजली लेती हैं या फिर बहुत सारा पानी लेती हैं। लेकिन मैंने इसको जितना यूज किया है मुझे ये वाली चीज़ नहीं लगी है, क्योंकि ये पानी भी अपने हिसाब से लेती है थोड़ा थोड़ा। और बिजली का हमने इसको 53 मिनट पे सिलेक्ट किया है, लेकिन ये पूरे टाइम चलती नहीं है, बीच बीच में ये आपके कपड़े को सोक करती है। ये देखिए अभी रुक गई है। इस सोक कर करके इस ब्लैंकेट को धोएगी और ये जब धो के बाहर निकलेगा तो मैं आपको दिखाऊंगी। बहुत ही बढ़िया हमारा ब्लैंकेट साफ़ हुआ है। ये टाइम देखिए अपने आप कम होता आ गया है और मशीन में झाग भी बन गए हैं। हमने जो इसमें लिक्विड सर्फ डाला था, सर्फ एक्सेल, बहुत ही सॉरी ईजी, बहुत ही अच्छी उसकी खुशबू आएगी ब्लैंकेट में और ऐसा हो जाएगा ब्लैंकेट जैसे हम अभी मार्केट से इसको ड्राई क्लीन करवा के लाए हों। अब देखिए पूरी मशीन झाग से भर चुकी है। अगर आप इसको एक्स्ट्रा झाग देना चाहते हैं तो मशीन में एक इको बबल का ऑप्शन भी है, आप उस पर प्रेस कर सकते हैं। देखिए पूरी मशीन झाग की भर गई है। हमने इसमें कोई भी कुछ भी अलग से सिलेक्ट नहीं किया है, सिर्फ हमने वूल पे किया था। इसको पावर का बटन दबाया, उसके बाद हमने इसको वूल पे सिलेक्ट करा, तीसरा नंबर हमने इसको स्टार्ट करा, चौथा नंबर हमने इसमें जो पानी की इसकी पाइप होती है उसको टैप में लगाया और टैप को स्टार्ट कर दिया। अब ना आपको टैप को बंद करना है ना चालू करना है, एक बार उसको चालू करके आपको छोड़ देना है, क्योंकि इसमें ऑटोमेटिक सिस्टम होता है, जितना इसको पानी चाहिए ये उतना पानी लेती है। और कम से कम दो से तीन बार ये रिंज करती है, मतलब ये निचोड़ती है कपड़े को, जिससे कि पूरी सर्फ की स्मेल इसमें से चली जाए। ये देखिए अभी हमारा जो ब्लैंकेट है वो निचोड़ा जा रहा है। सारी मिट्टी ब्लैंकेट की सारा बिल्कुल एकदम ये क्लीन हो जाता है। और वूल पे धोया था इसने बहुत ही अच्छे तरीके से इसको धो के निकाला है। मैं जब ये निकालूंगी तो आपको दिखाऊंगी। और इस पर आप ये लॉक देख रहे हैं, ये चाइल्ड लॉक है। जैसे ही मशीन स्टार्ट होती है इस पर ये लॉक लग जाता है, बीच में ये लॉक नहीं खुलेगा। जब ये पूरा आपका जो कपड़ा है इसका मशीन का पूरा प्रोसेस ख़त्म हो जाता है उसके बाद ये लॉक खुलता है। बहुत इजी है इस मशीन में ब्लैंकेट को ड्राई क्लीन करना।
और जो हमारे मीडियम साइज़ वाले ब्लैंकेट हैं वो तो इसमें आसानी से ड्राई क्लीन हो जाएंगे, आपका ये खर्चा बिल्कुल बच जाएगा। ना आपको पानी में हाथ भिगोने हैं, ना ही कुछ और। बस इसके ऑप्शन आपको सही सही सिलेक्ट करने हैं। वो ऐसे तो जब इंजीनियर आता है वो भी ये सभी बातें बता के जाता है, लेकिन मैंने भी आपके साथ ये पूरी वीडियो शेयर की है ताकि आप भी इसको देख सकें और अगर आपके कुछ डाउट हो तो वो क्लियर हो जाएं। अब देखिए इसमें ये एक मिनट बची है। जैसे ही एक मिनट ख़त्म होगी मशीन बीप करेगी और ये चाइल्ड जो इस पर लॉक लगा हुआ है ये हट जाएगा अपने आप। मैं आपको बार बार बोल रही हूँ कि बीच में आपको कुछ भी सिलेक्ट नहीं करना है। टाइम इसका ऑलमोस्ट पूरा हो चुका है। ये देखिए, आप देखिए अब ये ज़ीरो पे आ गई है और जो इस पे लॉक था वो भी हट गया है। इसमें से बीप की आवाज़ आ रही है जो आपको ज़रूर सुनाई दे रही होगी। मतलब मशीन ने आपको बुला लिया है कि भाई ब्लैंकेट आपका ड्राई क्लीन हो गया है, इसको अब आप निकाल सकते हैं। नाइन्टी परसेंट आपका ब्लैंकेट मशीन में ही सूख जाता है, लेकिन पूरी तरह से ये नहीं सूखता है, तो आप इसको धूप ज़रूर दिखाएं, हवा में ज़रूर सुखाएं। अब हम अपने ब्लैंकेट को निकाल लेते हैं और ये देखिए कितना ये क्लीन होके निकला है, बिल्कुल नए जैसा हो गया है ब्लैंकेट। धोने के बाद अब हमने अपने ब्लैंकेट को धूप में डाल दिया है। हवा और धूप दिखाना इनको बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ये देखिए मैंने दो ब्लैंकेट धोए हैं और दोनों एकदम क्लीन हो गए हैं, बिल्कुल नए जैसे। लग ही नहीं रहा है कि हमने इनको घर में धोया है, क्योंकि ड्राई क्लीन से भी ये ज़्यादा साफ़ हुए हैं। I hope आप सबके लिए आज की मेरी ये वीडियो ज़रूर यूजफुल हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो और थोड़ी सी भी आपके लिए यूज़फुल साबित हो तो आप लाइक ज़रूर करें। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करें। बहुत जल्द मैं आपके साथ और भी तरह के कपड़े फुली ऑटोमेटिक मशीन में कैसे धोते हैं शेयर करूंगी। आज के लिए सिर्फ इतना ही। Good bye.